नमस्कार दोस्तों, मैं ANISH VERMA आपके अपने यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको Varanasi To Chakia तक की राइड कराने वाला हूं। सामने आप जो चौराहा देख रहे हैं वह रविंद्रपुरी चौराहा है और इसी चौराहे के पास वाईफाई टावर लगाया गया है। फ़िलहाल इस समय वह बंद है। अभी हम लंका त्रिमुहानी पर है। वाराणसी का फेमस लस्सी पहलवान लस्सी इसी त्रिमुहानी पर मौजूद है। और सामने जो आप गेट देख रहे हैं वह रविदास गेट है। यहीं से कुछ दूरी आगे बढ़ते ही यह रास्ता रविदास पार्क की तरफ जाता है और वहीं पर रविदास घाट भी स्थित है। सामने जो आप गेट देख रहे हैं वह ट्रामा सेंटर का गेट है। सीधे आप डेंटल डिपार्टमेंट, वहीं बाएं तरफ आप ट्रामा सेंटर की तरफ चले जाएंगे और यहीं पर एचपी का पेट्रोल पंप भी मौजूद है और हमको चकिया जाने के लिए बाएं घूमना पड़ेगा। सामने देख सकते हैं यह रास्ता सीधे सामने घाट चला जाता है। अभी हम सामने घाट पुल की तरफ है। जिस साइड हम लोग हैं वह सामने घाट है और उस साइड रामनगर है और यही एकमात्र पुल है जो वाराणसी को वाराणसी के उपनगर रामनगर को जोड़ता है। इसलिए इस पुल को रामनगर पुल, सामने घाट पुल और शास्त्री पुल के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि रामनगर में ही लाल बहादुर शास्त्री जी का पैतृक आवास भी है। दाहिने तरफ आप देख सकते हैं रामनगर का किला स्थित है। सामने बने गेट पर आप पढ़ सकते हैं जय जवान जय किसान, जो कि लाल बहादुर शास्त्री जी का नारा था। और दाहिने तरफ आप जो देख रहे हैं यह रामनगर किला है जो कि काफ़ी फेमस है। वाराणसी जो भी टूरिस्ट आते हैं वो एक बार ज़रूर यहाँ विजिट करते हैं। यहाँ पर म्यूज़ियम का चार्ज पचास रुपये है जो कि काफ़ी ज़्यादा है। ये जो आप मोड़ देख रहे हैं यह दुर्घटना बाहुल्य क्षेत्र है। यहाँ पर कई सारे एक्सीडेंट होते हैं, इसलिए गाड़ी चलाते समय आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी। सामने जो आप अंडरपास देख रहे हैं यह टेंगड़ा मोड़ है और ये जो ब्रिज देख रहे हैं वह ब्रिज एक तरफ कोलकाता वहीं दूसरी तरफ दिल्ली को जोड़ता है। इसे एन एच टू कहते हैं। और जो सीधे रास्ता देख रहे हैं यह वाराणसी शक्तिनगर मार्ग है, एस एच फाइव ए है। वर्तमान समय में टेंगरा मोड़ से लेकर नारायणपुर तक सिक्स लेन किया जा रहा है जो कि कार्य प्रगति पर है। इसकी भी वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएंगी। देख सकते हैं निर्माण कार्य जारी है जिसकी वजह से काफ़ी धूल उड़ रहा है। इस रास्ते से जब आप 40 किलोमीटर आगे बढ़ेंगे तो आपको अरहौरा क्षेत्र देखने को मिलेगा। अरहौरा में ही अरहौरा डैम है और यहीं पर आपको लखनिया दरी, नौका दरी, भरदरिया दरी आदि देखने को मिलेंगे जो कि प्राकृतिक रूप से काफ़ी मनोरम दृश्य देंगे आपको। देख सकते हैं इसमें निर्माण कार्य चल रहा है और यहाँ पर अंडरपास बनाने का काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। यह अंडरपास गंगा जी में गिरने वाले नालों के लिए बनाया जा रहा है। अभी हम जिस स्टेट हाईवे पर है इसका नाम फाइव ए है। वहीं चकिया जाने के लिए आपको एस एच नाइन्टी सेवन पकड़ना पड़ेगा। यहीं से बाएं तरफ रास्ता जाता है एस एच नाइन्टी सेवन के लिए।
जो कि जीवनाथपुर होते हुए जाएगा। चाहे तो आप अरहौरा चौराहे से बाएं तरफ घूम कर भी जा सकते हैं, लेकिन वो रूट आपको लंबा पड़ेगा। जिस रूट से हम जा रहे हैं वो वाया जीवनाथपुर स्टेशन होते हुए जाएंगे हम। यह रोड काफ़ी अच्छी है, आपको इस रोड पर कहीं भी गड्ढे देखने को नहीं मिलेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि रामनगर क्षेत्र है वह वाराणसी में आता है, वहीं रामनगर इंडस्ट्रियल एरिया चंदौली में आता है। इसलिए रामनगर बंदरगाह के पास जब फ्रेट विलेज बनाया जा रहा है तो उस समय भूमि अधिग्रहण का मामला फंस गया है, क्योंकि आधी ज़मीन रामनगर यानी वाराणसी में है, वहीं आधी ज़मीन रामनगर यानी चंदौली में है, जिससे यह विवाद हो गया है। क्योंकि चंदौली वासियों के लोग जो रेट मांग रहे ज़मीन की, वो वाराणसी के रेट के अकॉर्डिंग मांग रहे हैं, जिसकी वजह से पेच फंसा हुआ है। सामने जो आप आरओबी देख रहे हैं यह लगभग तैयार हो चुका है और आपको बता दें कि इसके बनने में करीब तीन से चार साल लग गए। काम इसका काफ़ी स्लो था। इसके कंप्लीट हो जाने के बाद वाराणसी और चंदौली वासियों को आने जाने में काफ़ी सहूलियत हो जाएगी, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी जाम लगता था। सामने जो आप प्लांट देख रहे हैं वह रामनगर इंडस्ट्रियल एरिया की कंपनी का है। देख सकते हैं यहाँ की रोड काफ़ी ख़राब है। ब्रिज बनने के बावजूद भी देख सकते हैं सर्विस रोड की रिपेयरिंग नहीं की गई है, जिससे लोगों को आने जाने में असुविधा हो रही है। अब देखने वाली बात है कि इस ब्रिज पर लोगों का आवागमन कब स्टार्ट होता है। आपको बता दें कि जो डबल लाइन आप देख रहे हैं वह डीएफसी लाइन है, डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर। और सामने जो स्टेशन देख रहे हैं वह जीवनाथपुर रेलवे स्टेशन है। यहाँ से एक रेलवे लाइन रामनगर बंदरगाह की तरफ जाएगा। फिलहाल इसका काम अभी रुका हुआ है। देख सकते हैं रास्ता खराब होने की वजह से जाम की समस्या को लोग दो चार हो रहे हैं। दोस्तों यहाँ से चकिया 27 किलोमीटर, वहीं नौगढ़ 45 किलोमीटर दिखाया जा रहा है बोर्ड में। आपको बता दें कि चकिया बाजार से कई सारे रास्ते निकलते हैं, जो कि एक तरफ लतीफ़ शाह मूसा खाड़, वहीं दूसरी तरफ रासदरी, देवदड़ी और नौगढ़ की तरफ निकल जाता है। आपको चंदौली में एक से एक प्राकृतिक दृश्य देखने को मिलेंगे। देख सकते हैं इस समय सुबह का समय है और कोहरा भी काफ़ी पड़ रहा है और दोनों तरफ सड़क के हरियाली हरियाली है। इस समय सरसों और गेहूं बोया गया है, जिससे खेत एकदम हरे भरे दिख रहे हैं, जो कि रास्ते में काफ़ी सुकून भरा एहसास देते हैं। दोस्तों इस वीडियो को बनाने का मेरा उद्देश्य यह था कि आपको दिखा सकूं कि वाराणसी से चंदौली यानी चकिया जाने के लिए रास्ता कैसा है और रास्ते में कितना खूबसूरत नज़ारा है। आप रास्ते को एंजॉय करिए। दोस्तों अगर आप वाराणसी चकिया सफ़र किए हो बाई रोड और जीवनाथपुर रूट से, तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा। और यहाँ से चकिया तक आपको रोड एकदम फर्स्ट क्लास देखने को मिलेगा। बस आपको गाड़ी चलाते समय सावधानी बरतनी पड़ेगी, क्योंकि सड़क ज़्यादा चौड़ा नहीं है। अब बड़ी बड़ी गाड़ियाँ आने की वजह से आपको स्पीड कम करना होगा।
दोस्तों, चकिया जाने के लिए कई सारे रूट हैं। एक वाया जीवनाथपुर, दूसरा वाया मुगलसराय। मुगलसराय रूट मेरे लिए लंबा पड़ता है, इसलिए मैं वाया जीवनाथपुर होते हुए जा रहा हूँ। दोस्तों, इस रूट का मैं कई बार उपयोग कर चुका हूँ। जब भी मुझे लतीफ़ शाह या फिर चंद्रप्रभा डैम जाना होता है तो मैं इसी रोड का प्रयोग करता हूँ, जो कि काफ़ी आरामदायक रोड है। इसमें कहीं भी गड्ढे नहीं हैं, जिससे लंबे सफ़र करने में भी आपको किसी प्रकार की समस्या नहीं आएगी। जब आप इस रास्ते से गुजरेंगे तो आपको रास्ते में करीब 10 से 15 नहर देखने को मिलेंगे, जो कि आपके रास्ते के रोमांच को और बढ़ा देते हैं। जब भी आप स्टेट हाईवे पर सफ़र करें तो सफ़र करते समय आपको सावधानी काफ़ी बरतनी पड़ती है, क्योंकि इन सड़कों के किनारे बाज़ार और गांव बसे होते हैं, जिसके वजह से लोगों का सड़क पर आना जाना लगा रहता है। इसलिए गाड़ी चलाते समय आपको स्पीड कम रखनी चाहिए, क्योंकि कब किस रोड पर आ जाए कौन कोई पता नहीं, जिससे एक्सीडेंट का खतरा बना रहता है। इसलिए गाड़ी चलाते समय ध्यान रखिएगा। दोस्तों, जब हम जीवनाथपुर के पास थे तब भी नौगढ़ यहाँ से 45 किलोमीटर दिखा रहा है। अब इतना सफ़र कर लिए तब भी 45 किलोमीटर ही दिखा रहा है। देख सकते हैं बोर्ड में क्या गलती है या फिर हम गलत रास्ते से जा रहे हैं। देख सकते हैं कंचनपुर है और यहाँ पर हरियाली भी अच्छी खासी है। सड़क के किनारे देख सकते हैं बिजली के पोल भी लगे हुए हैं। जब भी आप इन सड़कों से गुजरे तो एक बार यहाँ का नाश्ता ज़रूर करिएगा, क्योंकि गांव की चीज़ें खाने पीने में काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि उसमें मिलावट कम, क्वालिटी ज़्यादा होता है। दोस्तों, यह राइड मैं अपने बजाज प्लाटिना एच गियर से कर रहा हूँ। देख सकते हैं इसमें खेतों में पानी भरा जा रहा है। यहाँ पर जैसे छोटा सा पंप भी लगाया गया है। और जो मैं ये राइड पूरी शूट कर रहा हूँ ये मोबाइल फ़ोन से कर रहा हूँ। जल्द ही दोस्तों मैं गोप्रो लेने वाला हूँ। आप लोग का प्यार रहा तो जल्द ही लूँगा। और दोस्तों, आपको बाइक राइड वाली वीडियो पसंद आती हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा कि भविष्य में आपको कहाँ की राइड चाहिए। इसके पहले मैं वाराणसी से विंध्याचल माता के मंदिर तक का राइड किया हूँ, उसको आपने बहुत सारा प्यार दिया और उसी का प्रेरणा लेकर मैं ये Varanasi To Chakia वाली राइड कर रहा हूँ। आप देख सकते हैं जहाँ पर भी बस्तियाँ आ रही हैं वहाँ पर आरसीसी की रोड बनाई गई है। और आपको बता दें कि इस सड़क की खासियत यह है कि आपको इस रोड पर ब्रेकर नहीं मिलेंगे, जिससे आप स्मूथली गाड़ी चला सकते हैं बिना किसी झटके के, क्योंकि कभी-कभी ब्रेकर भी दुर्घटना का कारण बन जाता है। इस वीडियो के माध्यम से मेरा एक प्रयास यह भी है कि आप घर बैठे गांव के आंचल को महसूस कर सके कि गांव का माहौल कैसा होता है, ताकि आप शहर में बैठे-बैठे गांव को याद कर सके, क्योंकि गांव ही एक जगह है जहां पर आपको शुद्ध हवा, शुद्ध पानी और शुद्ध माहौल मिलेगा।
जो शहरों में आपको नहीं मिलेगा। शहरों में जाने का लोगों का बस एक ही उद्देश्य होता है कि उनको अच्छी शिक्षा और कमाने का जरिया मिल सके। आपको बता दें कि चंदौली पहले वाराणसी का ही भाग था, लेकिन बाद में इसे अलग कर दिया गया। वाराणसी के पड़ोसी ज़िलों में चंदौली और मिर्ज़ापुर है। और बता दूं कि इन दोनों ज़िलों की खासियत यह है कि यहाँ पर आपको एक से एक मनोरम दृश्य देखने को मिलेंगे, जिसमें कई सारे डैम, झरने और पहाड़ियाँ देखने को मिलेंगी, जिसमें अरहौरा डैम, लखनिया दरी, नौका दरी, भरदरिया दरी, चूना दरी और चंद्रप्रभा डैम, रासदरी, देवदरी, लतीफ़ शाह डैम और मूसा खां डैम शामिल है। इन सभी जगहों की वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिल जाएगी। आपके लिए मैं चैनल पर प्लेलिस्ट बनाया हूँ, जिसमें मिर्ज़ापुर टूरिज़्म और चंदौली टूरिज़्म नाम से बना है, जहाँ पर आप एक ही जगह पर सभी जगह की वीडियो देख सकते हैं। बाएं तरफ आप देख सकते हैं स्वर्गीय रामविलास सिंह पीजी कॉलेज है, वहीं इसके बगल में इंटर कॉलेज है जो कि सीबीएसई से एफिलिएटेड है। यहाँ पर भी आपको ब्रेकर देखने को मिलेंगे। चंदौली ज़िला बिहार से सटा हुआ ज़िला है और जो कि बाउंड्री भी बनाता है। आपको बता दूं कि जैसे आप लतीफ़ शाह जाएंगे उसके आगे मूसा खां डैम पड़ता है और उसके बाद बिहार बॉर्डर। मूसा खां डैम और लतीफ़ शाह की वीडियो आपको चैनल पर देखने को मिलेंगी। ये जो रास्ता देख रहे हैं आप, ये सीधे चकिया बाज़ार की तरफ चला जाता है। और यहाँ की सड़कें देख सकते हैं काफ़ी अच्छी है। जब भी आप चंद्रप्रभा डैम जा रहे हो या फिर मूसा खां डैम, आप जाते समय रास्ते में ही तेल भरवा लीजिएगा गाड़ी में, जिससे आपको किसी प्रकार की असुविधा न हो, क्योंकि आगे आपको पेट्रोल पंप नहीं मिलेगा और ऐसे जगह आपको खाने पीने की वस्तु कुछ नहीं मिलेंगे, इसलिए खाने पीने की वस्तुएं आप यहीं से ख़रीदते हुए जाइएगा। आपको एक बार का वाक़या सुनाता हूँ। एक बार मैं चंद्रप्रभा डैम गया था घूमने। सोचा कि चंद्रप्रभा डैम घूमने के बाद एक बार राजदरी भी ज़रूर घूम लूँ। जब मैं गया वहाँ पे तो पता चला कि पर हेड पर्सन पचास रुपये है और बाइक की चार्ज बीस रुपये। हम दो लोग गए थे, यानी भी एक सौ बीस रुपये चार्ज हुआ। आपको बता दूं कि जिस तरह प्राकृतिक जगहों का अतिक्रमण हो रहा है, ये काफ़ी निंदनीय है। मैं जानता हूं कि इस जगह को विकसित करने में खर्च लगता है, लेकिन इतने चार्जेस लेना कहाँ तक सही है। मैं कई लोगों को देखा कि वहाँ से आकर वो लौट गए, क्योंकि दो पहिए वाहनों का और चार पहिया वाहनों के पार्किंग का चार्ज इतना ज़्यादा लिया जा रहा था, जो कि सही नहीं था। जबकि वाराणसी से पास में राजदरी देवदरी के मुकाबले लखनादरी पास पड़ता है और वहाँ पर कोई भी जाने का शुल्क नहीं है, जो कि काफ़ी अच्छा है।
दोस्तों, यहाँ से चकिया बाज़ार स्टार्ट हो जाता है। आपको यहाँ पर कई सारे दुकानें देखने को मिलेंगी, जिसमें खाने पीने वस्तुओं से लेकर आपको सभी चीज़ देखने को मिलेंगी। यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी हरियाली है। वाराणसी के मुकाबले चंदौली और मिर्ज़ापुर में काफ़ी हरियाली है। वाराणसी की सड़कों पर आपको पेड़ पौधे न के बराबर देखने को मिलेंगे, जिससे वाराणसी सबसे प्रदूषित शहरों में से एक है, क्योंकि वहाँ पर आपको पेड़ के नाम पे मात्र B H U, D L W और कैंटोनमेंट देखने को मिलेगा। डी एल डब्ल्यू का नाम अब बी एल डब्ल्यू कर दिया गया है, यानी बनारस लोकोमोटिव वर्कशॉप। दोस्तों, मेरे सब्सक्राइबर या व्यूवर्स में से कोई भी चकिया या फिर चंदौली का रहने वाला हो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना मत भूलिएगा और आपको ये राइड कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अब आप यहाँ के मार्केट को एंजॉय करिए। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, हर हर महादेव। दोस्तों, सामने जो आप त्रिमुहानी देख रहे हैं, यहाँ से सीधे राजदरी, देवदरी और चंद्रप्रभा डैम चले जाएंगे। वहीं यहीं से बाएं जो रास्ता जा रहा है वह आपको लतीफ़ शाह मूसा खां डैम लेके जाएगा।